चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे Operators के बारे में। Operators होते क्या है उसके पहले हम एक चीज़ जान लेते हैं। जैसे कि आप देखिए, अगर अपन लेते हैं वी ए आर ए और उसमें देते हैं हम टेन, इसके अलावा हम लेते हैं वी ए आर बी और उसमें देते हैं ट्वेंटी। इसके अलावा इनको हम टोटल करने के लिए एक थर्ड वेरिएबल लेते हैं जिसको हम बोलते हैं सी, ठीक है, और इसमें हम ले लेते हैं ए प्लस बी, ठीक। अब इसको जो है यहाँ आप देखिए, आपको कुछ चीज़ें यहाँ देखने को मिल रही है। ये कंप्लीट जो चीज़ है यहाँ पे जो लाइन हम देख पा रहे हैं इसको बोलते हैं एक्सप्रेशन, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है, एक्सप्रेशन। अब ये क्या क्या चीज़ यहाँ पे मिलकर बनी है, देखिए यहाँ पे वी ए आर यानी कि आप डिक्लेरेशन जो कीवर्ड है वी ए आर, या फिर इसके बदले में आप एल ई टी ले सकते हैं। दूसरी चीज़ आपको दिख रही है ए, ए क्या है, एक अल्फ़ाबेट है, वो हम जानेंगे, एक वेरिएबल है ये, ठीक है। और दूसरी चीज़ आपको दिख रही है इक्वल का साइन। इक्वल का साइन क्या है, एक सिंबल है, इसी सिंबल को हम यहाँ पे बोलेंगे Operators, ठीक है। और इसके अलावा आपको एक ऑपरेटर और दिख रहा है, ये असाइनमेंट ऑपरेटर, इसको बोलते हैं इक्वल। इसके अलावा एक ऑपरेटर आपको प्लस दिख रहा है, जो क्या कर रहा है, देखिए ए और बी को आपस में जोड़ने का काम कर रहा है। यानी कि हम सिंपल बोल सकते हैं कि ऐसा कोई सिंबल जो क्या करता है, किसी एक्शन को परफॉर्म करता है, उसे हम क्या बोलेंगे, ऑपरेटर। और ये किस पे, किस पे अपना एक्शन कर रहा है, यहाँ पे ए है, बी है, तो ए और बी जो क्या है, एक प्रकार के ऑपरेंड है, ठीक है। ये क्या है, ऑपरेंड। तो ऑपरेटर और ऑपरेंड को अगर जोड़ दिया जाता है तो कंप्लीट रूप से हमको क्या देखने को मिलती है, हमको देखने को मिलती है एक्सप्रेशन। ये चीज़ आप समझ गए। तो सिंपल हम बोल सकते हैं अगर हम c बराबर a प्लस बी देते हैं तो इसको हम कंप्लीट रूप से एक्सप्रेशन बोलेंगे, जो किस किस से मिलकर बनी है। एक तो ऑपरेंड आपको दिख रहा है, c है, a है, b है, ये तीनों क्या है, ऑपरेंड है, और इक्वल का साइन है और प्लस का साइन, ये क्या है, ऑपरेटर है। तो ऑपरेटर आप समझ गए, ऑपरेटर कोई सिंबल होता है जो किसी एक्शन को परफॉर्म करता है। तो इसी के बारे में हम यहाँ पे विस्तार से जानने वाले हैं, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम एक एग्जाम्पल को हल करते हैं, ठीक है। तो हम स्टार्ट कर लेते हैं सबलाइम टेक्स्ट। सबलाइम टेक्स्ट मतलब जो हमारा टेक्स्ट एडिटर है उसको हम स्टार्ट कर लेते हैं। ऑलरेडी हमारा जो बेसिक कोड है हम पहले से बहुत सारा कर चुके हैं। हम यहाँ से जो अंदर का जो कोड है उसको यहाँ को, यहाँ से हटा देते हैं। तो यहाँ जैसे मैं मान लीजिए यहाँ पे वी ए आर ए लेता हूँ और इक्वल का साइन लगा के हम दे देते हैं टेन। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जो ए है, ये क्या कर रहा है, एक अल्फ़ाबेट है जो कि आइडेंटिफायर है, यानी कि वेरिएबल है, और वेरिएबल में हम जो है टेन को स्टोर कर रहा है। अब टेन को स्टोर करने के लिए यहाँ पे क्या यूज़ हो रहा है, यहाँ पे ऑपरेटर यूज़ हो रहा है, जो कि प्लस का साइन आप बोल सकते हैं। प्लस का साइन मतलब यहाँ पे देख सकते हैं जो प्लस है वो एक प्रकार का ऑपरेटर है, ठीक है। तो यहाँ हम इसको जो इक्वल है वो ऑपरेटर है और यहाँ पे ए जो है ऑपरेंड है, दोनों से मिलकर हम एक प्रकार से एक एक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं जो क्या है, एक एक्सप्रेशन बनता है। दूसरी चीज़ अगर हम बोले तो वी ए आर बी लेते हैं और इसको दे देते हैं ट्वेंटी, तो आप देखिए यहाँ पे भी हमको ऑपरेटर की ज़रूरत पड़ी। और थर्ड जो वेरिएबल लेते हैं वी ए आर और सी लेते हैं, इक्वल करके हम ए प्लस बी लेते हैं, तो यहाँ पे एक नेक्स्ट जो ऑपरेटर आया प्लस का, ये क्या कर रहा है, दोनों को जोड़कर सी में स्टोर करने का काम कर रहा है असाइनमेंट ऑपरेटर के अनुसार, ठीक है। और एक हम यहाँ पे स्टेटमेंट प्रिंट कर देते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और ब्रैकेट के अंदर हम सी को प्रिंट कर देते हैं और बाहर आकर ये इसको बंद कर देते हैं। जब हम इसको सेव करेंगे तो हमारे पास में ये जो फाइल है वो कहाँ सेव है आपको पता है, डेस्कटॉप में एक एच टी एम एल का फोल्डर हम बना कर रखे हैं और उसके अंदर जे एस यानी JavaScript का और प्रैक्टिस है। जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो हमारे पास में थर्टी यहाँ पे नज़र आ जाता है। तो आप समझ गए यहाँ पे ऑपरेटर क्या अपनी भूमिका निभा रहा है। इसके अलावा हम जो प्लस है उसको माइनस भी कर सकते हैं, यानी कि हम देखिए यहाँ पे प्लस के साथ में माइनस भी कर सकते हैं। देखिए ये जो माइनस टेन आ रहा है, क्यों आ रहा है माइनस टेन, आप देख सकते हैं यहाँ पहली वैल्यू जो है टेन में से ट्वेंटी माइनस करें, मान लो हम मैं यहाँ थर्टी कर देता हूँ तो यहाँ पे प्लस टेन आ जाएगा। क्यों आ जाएगा, क्योंकि थर्टी से घटाकर हमने ट्वेंटी को घटाया तो यहाँ पे टेन आ गया है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें हम इसको मल्टीप्लाई करने की, तो मल्टीप्लाई करने के लिए हम यहाँ पे क्या लगा देते हैं, एस्ट्रिक्स यानी कि स्टार का साइन लगा देते हैं और यहाँ पे ये सिक्स हंड्रेड आ जाएगा। साथ में हम इसको डिवाइड भी कर सकते हैं, तो जैसे डिवाइड के लिए हम यहाँ पे लिखते हैं फोर्टी, फोर्टी लिख देते हैं। फोर्टी में जो है ट्वेंटी का भाग देना है, तो डिवाइड के लिए कौन सा निशान लग जाता है, स्लैश, यानी कि जो डिवाइड का निशान है वो लग जाता है। दो बार यहाँ पे भाग गया। और यदि हम यहाँ पे मॉड्यूल लगा देते हैं, मॉड्यूल मतलब इस प्रकार से, तो ये शेषफल लाएगा, ठीक है। शेषफल कितना आया, जीरो। और यदि हम यहाँ पे लिख देते हैं कितना, फिफ्टी, तो दो बार तो भाग चला जाएगा बीस का, दस बच जाएगा, तो दस यहाँ पे शेषफल आ जाएगा। तो ये क्या हो गया, हमारे एक प्रकार के ऑपरेटर हो गए। तो इन्हीं के बारे में हम यहाँ पे जानने वाले हैं। तो चलिए चल लेते हैं हमारे पीपीटी में। देखिए हाँ, यहाँ ऑपरेटर की जो अलग अलग कैटेगरी आपको देखने को मिलेगी। पहले तो ऑपरेटर देखने को मिलते हैं अर्थमेटिक ऑपरेटर, और यहाँ पे अर्थमेटिक ऑपरेटर को हम देख सकते हैं प्लस माइनस इंटू डिवाइड, ये चार हो सकते हैं। और साथ में हमने एक मॉड्यूल भी देखे हैं जो कि यहाँ पे रिमाइंडर यानी कि शेष फल निकालने का काम कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा एक कंपैरिजन ऑपरेटर होते हैं, यानी कि तुलनात्मक जो ऑपरेटर होते हैं उनको हम देखें तो जैसे इक्वल टू, डबल इक्वल लगाते इक्वल टू आता है, ठीक है, ग्रेटर देन और इक्वल टू आ जाता है, लेस देन और इक्वल टू आ जाता है, नॉट इक्वल टू आ जाता है, ठीक है। इस प्रकार से हम जो है इनको यहाँ पर देखने वाले हैं। तीसरे जो कैटेगरी होती है असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर मतलब जो लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड मतलब ए लिखा है और ए के राइट साइड में टेन लिखा है, तो टेन को उठाकर कहाँ रख रहा है, लेफ्ट में, यानी कि जो असाइन करने का काम करते हैं उन्हें बोलते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। अब वो असाइनमेंट ऑपरेटर अलग अलग हो सकते हैं, जैसे सिर्फ इक्वल हो सकता है यानी कि असाइनमेंट ऑपरेटर हो सकता है, प्लस करके इक्वल करने का काम हो सकता है, माइनस करके इक्वल करने का काम हो सकता है, इंटू करके इक्वल करने का काम हो सकता है, डिवाइड करके इक्वल करने का काम हो सकता है।
नेक्स्ट जो होते हैं लॉजिकल ऑपरेटर। लॉजिकल ऑपरेटर की अगर बात करूं तो यहाँ देखिए आप लॉजिकल ऑपरेटर तीन देख पाएंगे। एक तो एंड होता है, एंड मतलब ए वाला, ठीक है, एंड मतलब ए वाला यानी कि दो कंडीशन, जैसे ए है और बी है, दोनों के बीच में एंड का निशान लगा है यानी कि दोनों सही होना चाहिए तभी ये ट्रू यहाँ पे देगा। एक होता है और, और डबल और इस प्रकार से लेते हैं तो ये और मतलब या तो ए होगा या तो बी होगा, दो में से कोई भी एक सही होगा तो ट्रू का आंसर यहाँ पे देगा। नॉट इक्वल टू, जब कंडीशन सही है तो वो रॉन्ग मतलब उसको देगा, फॉल्स देगा, और जब कंडीशन गलत है तो उसको ट्रू देगा। तो ये उल्टा काम करता है नॉट ऑपरेटर, तो इनको हम बोलते हैं लॉजिकल ऑपरेटर। नेक्स्ट जो होते हैं बिटवाइज ऑपरेटर। बिटवाइज ऑपरेटर भी आपको देखने मिलेंगे, जैसे आ, ये हैश का हैश का निशान हो गया एक सिंगल, या कॉमा हम बोल सकते हैं, इनको स्पेशल ऑपरेटर की श्रेणी में भी हम रख सकते हैं। नेक्स्ट लास्ट जो होते हैं कंडीशनल या फिर हम टर्नरी ऑपरेटर बोलते हैं। टर्नरी ऑपरेटर मतलब यहाँ पे जो जैसे देखिए एक ऑपरेंट के साथ यानी कि ए के साथ में अगर प्लस प्लस हम लगा देते हैं क्या कहलाएगा, ये हो जाएगा यूनरी। यूनरी मतलब एक ऑपरेंट के साथ में जो काम कर रहा है, और ए प्लस बी कर लिए यानी कि दो ऑपरेंट के साथ में काम कर रहे हैं यानी कि बाइनरी हो जाएंगे। और इसी प्रकार अगर तीन ऑपरेंट के साथ में काम करें यानी कि उसको हम बोलेंगे टर्नरी, ठीक है। तो टर्नरी ऑपरेटर क्या होगा, एक्सप्रेशन वन, एक्सप्रेशन वन या एक्सप्रेशन टू में से कोई बड़ी है तो ये वाला रन होगा, और नहीं है तो फिर थर्ड जो दिए देते हैं वहाँ पर एक्सप्रेशन उसको रन किया जाता है। तो इसके बारे में अभी हम आगे देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो कंडीशन है अर्थमेटिक ऑपरेटर की, जैसे कि हमने अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने हल करके देखे हैं, देखिए यहाँ पे प्लस लगाए, माइनस लगाए, इंटू, डिवाइड और मॉड्यूल, ये सभी जो है क्या कहलाएंगे, अर्थमेटिक ऑपरेटर। तो अर्थमेटिक ऑपरेटर जो जोड़ घटाने या गुणा करने की जो गणनाएं करते हैं उनको हम अर्थमेटिक ऑपरेटर बोलते हैं। जैसे कि हम देखें तो प्लस हो गया, माइनस हो गया, यानी कि प्लस मतलब एडिशन, माइनस मतलब सब्सट्रैक्शन, इंटू यानी कि मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड यानी डिवीजन, और जो है मॉड्यूलस, ठीक है, ये रिमाइंडर का काम करता है। जैसे यदि हम यहाँ देखें ए प्लस बी, तो देखिए ए बराबर सिक्स है और बी बराबर थ्री है तो नाइन आएगा। और अगर यहाँ माइनस की बात करें तो थ्री आएगा, ठीक है, माइनस करके। और इंटू की अगर बात करें छः तीन अठारह यानी कि अठारह आएगा। और अगर हम डिवाइड की बात करें तो ये दो आएगा डिवाइड करके। और मॉड्यूल की अगर बात करें तो जीरो आएगा क्योंकि भाग पूरा पूरा चला जा रहा है। तो ये हम देख सकते हैं। इनके प्रोग्राम भी आप एक एक नज़र देख लीजिए, यहाँ पे हमने तो हल करके देख ली है। जैसे देखिए वी ए आर करके सिक्स लिए और वी ए आर करके जो बी है, जैसे कॉमा लगा कर हम वेरिएबल को मल्टीप्लाई मल्टीपल जो वेरिएबल है वो एक साथ ले सकते हैं वी ए आर वाली लाइन में। तो यहाँ दे दी हमने दो, सिक्स और थ्री, और सी में ए प्लस बी कर दी, तो आंसर क्या आना है नाइन। तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट से हम यहाँ पे प्रिंट करा सकते हैं। और दो स्ट्रिंग को आपस में जोड़ने के लिए भी मैंने बता चुका हूँ, जब डबल कोट लगाते हैं और उसके बाद में सी हमने प्रिंट करना है तो यहाँ प्लस के साइन से उसको जोड़कर यहाँ पे लिखा जाता है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं सब्सट्रैक्शन की। सब्सट्रैक्शन मतलब जो एक संख्या है, जैसे मान लो ए है, ए में से अगर माइनस बी करते हैं तो ए की जो वैल्यू है टेन और यहाँ माइनस फाइव, तो यहाँ फाइव आंसर आएगा। जैसे हमने यहाँ दिए सिक्स दिए और थ्री दिए और सी में हमने माइनस करके स्टोर कर लिए, तो यहाँ पे जब सी को प्रिंट करेंगे तो वैल्यू ऑफ सी जो है थ्री आएगा। क्यों? क्योंकि माइनस किया गया है। और अगर मल्टीप्लाई यानी मल्टीप्लिकेशन की अगर बात करें तो गुणा करके यहाँ पे देता है, ये भी एक प्रकार का अर्थमेटिक ऑपरेटर है। जैसे हम यहाँ देखें सिक्स दिए और थ्री दिए, दोनों को मल्टीप्लाई करके सी में स्टोर कर दिए, और यहाँ पे अगर बात करें तो इस सी को प्रिंट करेंगे तो एटीन यहाँ पे नजर आएगा। इसके बाद हम बात करें डिवाइड की यानी डिवीज़न की, तो ये भी अर्थमेटिक ऑपरेटर है जो कि डिवाइड करने का काम करता है। जैसे सिक्स में थ्री का भाग दे रहे हैं तो स्टोर कहाँ हो गया, सी में, और सी को जब हम प्रिंट कराएंगे तो यहाँ पे टू आएगा। और मॉड्यूलस की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा मॉड्यूलस में जब हम ए में जो है ए में मॉड ए मॉड्यूल बी करते हैं तो यहाँ पे जब भाग देने पे जो शेषफल आता है रिमाइंडर वो आता है। अगर मान लो मैं यहाँ पे सात दे देता हूँ तो तीन का भाग दो बार जाएगा और रिमाइंडर क्या बचेगा, एक। तो इस प्रकार से यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अभी तो आपका जीरो आ रहा है, आप इसको हल करके देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रकार के जो मतलब नेक्स्ट टाइप के जो ऑपरेटर होते हैं वो होते हैं कंपैरिजन, यानी कि एक प्रकार से अगर बोलें तो तुलनात्मक जो ऑपरेटर होते हैं वो हमको यहाँ देखने को मिलते हैं कंपैरिजन ऑपरेटर के रूप में। तो यहाँ पे अलग अलग हो सकते हैं, जैसे इक्वल टू, जब हमको कोई वैल्यू की तुलना करना है, जैसे ए इक्वल टू बी अगर सही है तो आंसर क्या आएगा, ट्रू, और अगर नहीं है तो आंसर आएगा फॉल्स। तो इस प्रकार से ये चीज़ें देखने को मिलती है। ऐसे देखिए यहाँ पे इफ़ कंडीशन आगे हम पढ़ेंगे। इफ़ कंडीशन जो होती है कंडीशनल स्टेटमेंट या कंडीशनल जो कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट होती है, जिसके अंतर्गत हम ए ए और बी हमने जो ली हैं, तो देखिए ए और बी अगर इक्वल टू लगाएंगे इनके बीच में इस प्रकार से तो रिटर्न ट्रू होगा, नहीं तो फॉल्स होगा। और लेस देन का मतलब होता है ए छोटा है बी से, अगर सही है तो रिटर्न ट्रू करेगा और नहीं तो फॉल्स करेगा। और लेस देन और इक्वल टू करेंगे मतलब छोटा है या बराबर है तो उसके लिए अगर सही है तो ट्रू आएगा, नहीं तो फॉल्स आएगा। उसके अलावा ग्रेटर देन यानी कि बड़ा है, तो यहाँ अगर बड़ा है जो ए है वो बड़ा है तो मतलब ट्रू आएगा और नहीं तो फॉल्स आएगा। ग्रेटर देन और इक्वल टू करेंगे, अगर सही है तो ट्रू और नहीं तो फॉल्स। नॉट इक्वल टू मतलब नहीं है, तो देखिए यहाँ पे नॉट मतलब नहीं लगा दिया गया पहले ही, तो यहाँ पे जो फॉल्स मतलब सही होगा तो वो क्या देगा, फॉल्स होगा, और जब फॉल्स होगा तो वो सही देगा। तो चलिए एक एक करके इनको देख लेते हैं। जैसे हम यहाँ पे दो वैल्यू ये ले लिए हमने, यहाँ पे देखिए हम क्या करा देते हैं, ए इक्वल टू बी, और सी को जब प्रिंट कराएंगे तो ए जो है क्या है, बी के बराबर है या नहीं है ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, फॉल्स है। क्यों? क्योंकि ए की वैल्यू फिफ्टी है और बी की वैल्यू ट्वेंटी है, तो बराबर है क्या, बिल्कुल नहीं है। और अगर मान लो मैं इसमें बराबर कर देता हूँ, ठीक है, तो बराबर करने के बाद अगर हम रन करें तो देखिए यहाँ ट्रू आएगा। क्यों? क्योंकि बराबर है, ठीक। इसके अलावा हम इसको फिर से कर देते हैं और आप करते हैं ए ग्रेटर देन बी, मतलब ए बड़ा है बी से, तो ये ग्रेटर देन वाला, ठीक है, ट्रू है। और अगर ए ग्रेटर देन बी या बराबर है तो ये भी मतलब बड़ा तो है, ठीक है, बराबर भी रहेगा तो भी यहाँ पे सही बताएगा। और अगर हम इसको कर देते हैं छोटा, ठीक है, ए छोटा है या बराबर बी के, तो ये फॉल्स आएगा। क्यों? क्योंकि छोटा नहीं है, बड़ा है ए। और यहाँ पे सिर्फ लेस देन भी करेंगे तो भी हमारा फॉल्स आने वाला है, ठीक है। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, हम नॉट का निशान लगा सकते हैं, नॉट, ठीक है। तो देखिए ये यहाँ पे नॉट इक्वल टू कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए ट्रू आ रहा है, मतलब यहाँ पे ये ट्रू क्यों आ रहा है, क्योंकि नहीं बोल दिया उसने। तो अब देखिए नहीं बोल दिया यानी कि ये सही है भाई, ये एक दूसरे के बराबर नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू आ रहा है। और एक दूसरे के बराबर होते, जैसे मान लो हम बराबर कर देते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी दोनों को कर देते हैं, तो ये फॉल्स आएगा। तो मतलब सही कंडीशन में गलत दिखाएगा, गलत कंडीशन में सही दिखाएगा। क्या मतलब हुआ, नॉट, नॉट मतलब नहीं लगा दिया पहले। तो कंपैरिजन ऑपरेटर में देखिए आप देखिए यहाँ पे इक्वल टू लगा है, तो ए बराबर है बी के, तो क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए। राइट आंसर हमारा ट्रू हुआ, क्योंकि देखिए यहाँ पे हमको संख्या को क्या करना पड़ेगा, सेम करना पड़ेगा, ठीक है। सेम इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे ट्रू तभी आएगा, और अगर संख्या संख्या हम सेम नहीं करेंगे तो ट्रू नहीं आएगा। इसके अलावा लेस देन की अगर बात करें तो ए छोटा है बी से, तो ये क्या है, गलत है। क्यों, क्योंकि ए बड़ा है, तो यहाँ पे फॉल्स आंसर आएगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें लेस देन और इक्वल टू, मतलब छोटा है या बराबर है, तो जैसे देखिए ए बड़ा है पर यहाँ पे पूछा जा रहा है कि छोटा है या बराबर, तो भी यहाँ पे फॉल्स आने वाला है, जो कि हम अभी ऑलरेडी देख चुके हैं। इसके अलावा ग्रेटर देन की बात करें तो जब ए बड़ा है तो ग्रेटर देन लगाएंगे तो ट्रू आंसर आएगा। जैसे हम देखिए यहाँ पे ट्रू आंसर यहाँ पे आ रहा है। अब ग्रेटर देन इक्वल टू में भी ट्रू आंसर आएगा, क्यों आएगा, क्योंकि ए ऑलरेडी बड़ा है, तो यहाँ पे देखिए आंसर हमने प्रिंट कराए हैं तो ट्रू आंसर आया है, और अगर बड़ा नहीं रहता तो क्या आता, फॉल्स आंसर आता है, ठीक है, इस प्रकार से। इसके अलावा नॉट इक्वल, नॉट इक्वल मतलब जब बड़ा है तो वो क्या देगा, मतलब जैसे हमने दिए यहाँ पे ए बराबर मतलब नहीं है बराबर बी के, तो सिंपल सी बात है नहीं है, नहीं है मतलब सिक्स और फाइव बराबर थोड़ी है, तो इसलिए यहाँ पे ट्रू आंसर आया। जब हम बराबर कर देते तो फॉल्स आंसर आता, ठीक है। अब बात करते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर की। असाइनमेंट का मतलब होता है ए इक्वल बी करते हैं, तो असाइन करके बी को ए में हम पहुंचा रहे हैं, यानी कि असाइन करने का काम कर रहा है। ये प्लस करके भी कर सकते हैं, डिवाइड करके भी कर सकते हैं, इंटू करके भी, माइनस करके भी हम कर सकते हैं। चारों चीज़ से हम यहाँ पे असाइन कर सकते हैं। तो चलिए पहले तो हम एग्जाम्पल यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए यहाँ हम जो है सी को प्रिंट करा रहे हैं, सी में हम क्या स्टोर करने वाले हैं, ठीक है। चलिए हम सी में स्टोर नहीं करते हैं, हम सिर्फ ए को प्रिंट करते हैं यहाँ पे, और ए में हम स्टोर करते हैं ए बराबर बी कर देते हैं। तो ए बराबर बी करें तो नॉर्मली क्या होगा, ट्वेंटी, इसमें अगर हम देखो यहाँ पे सिर्फ ए लेते हैं और ए बराबर बी करते हैं तो क्या आंसर आएगा बताइए आप, ये आएगा ट्वेंटी। क्यों, क्योंकि बी की वैल्यू कहाँ चली गई, ए में। और अगर ए प्लस करके करते हैं तो यहाँ पे देखिए एन एन क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने वैल्यू नहीं दी है, जैसे हम टेन दे देते हैं, ठीक है। अब देखिए ज़रा क्या आ रहा है, थर्टी क्यों आ रहा है, क्योंकि ए में ऑलरेडी टेन था और बी में ट्वेंटी, दोनों को जोड़कर कितना हुआ, जोड़ेगा और फिर असाइन करेगा, तो बी और ए को जोड़ेगा और ए में असाइन करेगा, यानी कि थर्टी आ जाएगा। और अगर हम बात करें माइनस की, घटाएगा फिर लाएगा, तो यहाँ देखिए माइनस टेन आया, क्यों, क्योंकि टेन में से ट्वेंटी घटाया तो माइनस टेन आया, फिर असाइन किया गया है। और अगर हम बात करें गुणा की, चलो इसको ये बड़ी संख्या कर लेते हैं, जैसे यहाँ हम थर्टी कर लेते हैं, ठीक है, और माइनस करके लाएगा तो प्लस टेन ला लेगा, ठीक है। इसके अलावा हम अगर बात करें इंटू करके, इंटू करके असाइन करें तो इंटू करके असाइन कर लेते हैं, सिक्स हंड्रेड यहाँ आ गया। इसके अलावा हम चाहते हैं डिवाइड करके असाइन करें तो डिवाइड करके असाइन करेगा तो वन पॉइंट फाइव, क्योंकि देखिए ट्वेंटी का जब हम भाग देंगे थर्टी में तो एक बार जाएगा, फिर दूसरी बार दशमलव रखे पाँच बार चला जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे असाइनमेंट ऑपरेटर। आगे चल के हम एक एक करके जान लेते हैं। यहाँ पे देखिए असाइनमेंट ऑपरेटर जैसे ए इक्वल बी करे तो ए की वैल्यू कहाँ चली गई, बी में, मतलब जो बी की वैल्यू है वो ए में चली गई। इसके अलावा प्लस करके असाइन करना है, यानी कि देखिए ए में ऑलरेडी टेन है और प्लस करेगा किसको, बी में जो वैल्यू है ट्वेंटी, प्लस करेगा और फिर असाइन करेगा, यानी कि थर्टी यहाँ पे आंसर आ गया था। इसके अलावा माइनस की बात करें तो जैसे मान लो इसमें हमने थर्टी रखे हैं और इसमें ट्वेंटी, तो माइनस करें तो माइनस टेन आया और टेन करके ए में वो पहुंचा देगा। उसके बाद इंटू की बात करें तो थर्टी और ट्वेंटी कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड, यहाँ इंटू करके सिक्स हंड्रेड ए में अप्लाई कर देगा और प्रिंट भी करेगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें किसकी, डिवाइड की, तो जैसे थर्टी यहाँ लिए और यहाँ ले लेते हैं हम टेन, तो डिवाइड करने के बाद कितना आ रहा है, थ्री, तो यहाँ पे थ्री स्टोर हो जाएगा। तो ये हमने देख लिए। देखिए आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे हम देखें ए में हमने लिए टेन और बी में हमने ए को दे दी है, तो मतलब क्या आया, टेन आ गया। और अगर यहाँ देखिए हम लेते हैं यहाँ पे बी में ए में ले लेते हैं टेन और बी में ले लेते हैं फिफ्टीन, तो दोनों में जोड़कर वो यहाँ पे असाइन करेगा, तो टेन और फिफ्टीन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, तो ए में क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। ए को जब हम प्रिंट कराएंगे ट्वेंटी फाइव यहाँ पे आंसर आ जाता है। दोनों की वैल्यू कितनी है, टेन और फिफ्टीन है, दोनों को जब माइनस करके लाएंगे तो यहाँ पे माइनस फाइव आएगा, क्योंकि टेन में से फिफ्टीन गया यानी कि माइनस फाइव आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा इंटू करने की बात हुई तो टेन और फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फिफ्टी यहाँ पे आंसर आएगा, तो इंटू करेगा और फिर असाइन करेगा, ये आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा असाइनमेंट ऑपरेटर मल्टीप्लिकेशन वाला। फिर डिवीज़न की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए मान लो इसके बदले में हम और कोई संख्या ले लेते हैं, तो ये तो डिवाइड करेगा तो छोटी संख्या है, मान लो हम यहाँ पे एक सौ पचास ले लेते हैं, तो देखिए यहाँ पे पहले डिवाइड करेगा, जो यहाँ पे मान लीजिए एक सौ पचास है और यहाँ पे फिफ्टीन है, तो इसको डिवाइड करेगा इसमें और आंसर क्या जाएगा टेन। अभी इसके अनुसार आंसर क्या आ रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है।
अब बात आती है लॉजिकल ऑपरेटर की। लॉजिकल मतलब जहाँ कोई लॉजिक फिट होता है, जैसे मान लीजिए हम ए बड़ा है बी से और यहाँ पे हम दो सिंबल लगाते हैं, एंड का सिंबल है, और बी छोटा है, मतलब ए छोटा है बी से और बी बड़ा है ए से, इस प्रकार लगाते हैं, तो क्या आना चाहिए, ट्रू, यानी कि दोनों ही कंडीशन हमारी सही होना चाहिए। इसके बदले में अगर हम यहाँ पर लगा लेते हैं ए छोटा है बी से और, और मतलब अथवा, और बी बड़ा है ए से, तो जब ये कंडीशन में से कोई भी एक कंडीशन सही रहेगी तो क्या आएगा, ट्रू, और नहीं तो फॉल्स देगा। एक और होता है नॉट ऑपरेटर, ठीक है। तो तीनों को हम उपयोग करके देखेंगे। जैसे देखिए इसको बोलते हैं लॉजिकल एंड, इसको बोलते हैं लॉजिकल और, और इसको बोलते हैं लॉजिकल नॉट, ठीक है। तीन ऑपरेटर मिलकर यहाँ पे क्या बनते हैं, लॉजिकल ऑपरेटर बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए सबसे पहला दिया है एंड। एंड क्या होता है, जब एक्सप्रेशन जैसे दोनों दो से अधिक एक्सप्रेशन हमने दिए, मतलब दो से अधिक कंडीशन दी है, जैसे ए छोटा है बी से और बी बड़ा है ए से, दोनों में से दोनों ही सही रहेगी तो आंसर हमारा ट्रू आएगा, नहीं तो क्या आएगा, फॉल्स आएगा। चलो रन करके देखते हैं इसको। जैसे ए जो है क्या है, बड़ा है, थर्टी आ गया वहाँ पे, और बी जो है ट्वेंटी आ गया। तो जब हम यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे अंदर हम इसको क्या कर लेते हैं, अंदर ही रन कर लेते हैं, ठीक है। तो ए, चलिए यहाँ पे हम जो है एक वेरिएबल लेते हैं सी, और सी में हम स्टोर कराते हैं ए बड़ा है किससे, बी से, और बीच में लगा देते हैं एंड, और बी छोटा है किससे, ए से। तो जब दोनों कंडीशन हमारी सही रहेगी तो हमारा आंसर यहाँ पे ट्रू आना चाहिए, ठीक है। ये देखो ट्रू आया। मान लो हम एक कंडीशन को क्या कर देते हैं यहाँ पे, जैसे इसको कर देते हैं हम गलत, जैसे बी बड़ा कर दिए दूसरे में और पहले में ए को बड़ा कर दिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको देखने मिलेगी। पर इसके बदले हम यहाँ पे लगा देते हैं क्या, ये वाला ऑपरेटर, कौन सा वाला, लॉजिकल और ऑपरेटर। तो हम यहाँ पे पाएंगे ट्रू आया, क्योंकि इनमें कंडीशन होती है कि कोई भी एक यहाँ पे सही होना चाहिए, तो आपका जो है राइट आंसर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसके बदले में हम यहाँ पे एक चीज़ और लेते हैं, जैसे ये देखिए ए बड़ा है बी से, है बड़ा ऑलरेडी, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे हम इसको ब्रैकेट में लिखते हैं और सामने हम लगा देते हैं नॉट, ठीक है। तो यहाँ पे फॉल्स क्यों आया, क्योंकि ए बड़ा है बी से और नहीं है बोल दिया पहले ही, यानी कि ये नॉट ऑपरेटर है, तो इसलिए क्या आया है, फॉल्स आया है। और अगर हम कर देते हैं क्या, छोटा, तो अब क्या आना चाहिए, अब ट्रू आना चाहिए। क्यों आएगा ट्रू, क्योंकि नहीं है ए बड़ा बी से, तो इसलिए क्या है, सही बात है, नहीं है मतलब नहीं है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ये तीन जो है लॉजिकल ऑपरेटर की श्रेणी में यहाँ पे आते हैं। तो पहला भी हमने देख लिए।
और ऑपरेटर भी हमने देख लिए, देखिए ए टेन और बी फिफ्टीन करे हैं और यहाँ पे हम जो है और लगा के इसको देखे थे, ठीक है। और यहाँ पे डबल डंडी लगती है। नॉट ऑपरेटर भी हमने यहाँ पे देख ली हैं। तो देखिए ये जब ट्रू होता है तो फॉल्स रिटर्न करता है और फॉल्स होता है तो ट्रू रिटर्न करता है। तो इस प्रकार से हम देखिए जो ऑपरेटर है वो कंप्लीट रूप से यहाँ पे देख ली हैं। आई होप सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर दिया करो। कमेंट जो भी रहेगी एक सप्ताह की, उसके लिए मैं एक लाइव सेशन लाने वाला हूँ हर सप्ताह, ठीक है। जितने भी कंप्यूटर की वीडियो मैं डालता हूँ उसमें जो भी कमेंट्स आती है उनसे संबंधित जो भी डाउट आपके रहेंगे उसका मैं एक टाइमिंग बता दूंगा, उसमें लाइव सेशन लेंगे आपके डाउट क्लियर करने के लिए, जिसमें आपको भी काफ़ी अच्छा लगेगा, ठीक है। और जो भी कमेंट आती है उनको भी हम सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है।